हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स। एक मोबाइल है वीवो की तरफ से, वीवो का Y19, जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है। ये मोबाइल आपको मार्केट में मिल जाएगा चौदह हज़ार में और इसमें आपको मिलती है चार जी बी की रैम। दूसरी तरफ है रियलमी का फाइव, जो आपको मिलता है दस हज़ार में। इन दोनों में चार हज़ार का फ़र्क है, लेकिन Realme 5 में भी आपको मिलती है चार जी बी की रैम। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं दस हज़ार में रियलमी के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो सबसे पहले ये मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये कवर। इस मोबाइल के बॉक्स के अंदर आपको ईयरफोन्स नहीं मिलते, ये इसमें कमी है। इसके बाद रखा हुआ मिलता है मोबाइल। मेरे पास ये ब्लू कलर में है, इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है कि डेटा केबल। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी हैं, लेकिन कमी यह है इस मोबाइल के साथ आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती। ये इस मोबाइल के अंदर काफ़ी बड़ी कमी है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो दोस्तों ये सिंपल सा दस वाट का चार्जर है। इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी नहीं मिलता, तो आप मार्केट से भी खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब ये सारा सामान आपको मिलता है दस हज़ार में रियलमी के फाइव के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप चार हज़ार रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो वीवो के Y19 के साथ आपको क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं वीवो को, इसमें भी सबसे पहले रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें अंदर की तरफ रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिलता है कवर, कवर की क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है। बाकी इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल। मेरे पास ये व्हाइट कलर में है, इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको एक डेटा केबल दी गई है। अब दोस्तों इस मोबाइल में भी यही कमी है, इस मोबाइल के साथ भी आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती चौदह हज़ार के अंदर भी। इस मोबाइल में काफ़ी बड़ी कमी है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर। अच्छी चीज़ ये है इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। ये अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है चौदह हज़ार में वीवो के Y19 के साथ। रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोनों मोबाइल इस चीज़ में अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। वीवो की कीमत भी चार हज़ार रुपये ज़्यादा है, तो इस मोबाइल के साथ आपको फास्ट चार्जर मिलता है। बाकी एक कमी तो दोनों के अंदर है, टाइप सी केबल दोनों के अंदर नहीं दी गई। चलिए बात कर लेते हैं अब डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पे बहुत अच्छी लग रही है। व्हाइट कलर के अंदर वीवो का Y19 भी बहुत बढ़िया लग रहा है। Realme 5 का ब्लू कलर भी बहुत अच्छा है क्योंकि इसके अंदर आपको डायमंड कट मिलते हैं। देखने में डिजाइन दोनों ही मोबाइल्स के काफ़ी अच्छे हैं। ज़्यादा बढ़िया लग रहा है वीवो का मोबाइल, लेकिन एक चीज़ में दोनों में कमी है, गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन दोनों मोबाइल्स के अंदर नहीं मिलती। स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको दोनों ही मोबाइल्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। इस चीज़ में दोनों में कमी है। बात करें कैमरे के बारे में तो वीवो के अंदर आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, सोलह प्लस आठ प्लस दो, और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है सोलह मेगापिक्सल का। दूसरी तरफ Realme 5 में पीछे की तरफ आपको चार कैमरे दिए गए हैं, बारह प्लस आठ प्लस दो प्लस दो, और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है तेरह मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस मुझे दोनों ही मोबाइल्स के अंदर नॉर्मल ही लगी। अगर आपकी सिर्फ कैमरे की ही ज़रूरत है, आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है, तो उस लेवल की परफॉर्मेंस मुझे दोनों मोबाइल्स के अंदर नहीं लगी। लेकिन अगर आपका नॉर्मल यूज़ है कैमरे का तो आप इन दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको दोनों के अंदर नॉर्मल ही मिलती है।
चलिए कर लेते हैं दोनों ही मोबाइल्स को स्टार्ट। मैं आपको दिखा देता हूँ यूजर इंटरफेस के अंदर कितना फ़र्क है, किस मोबाइल के अंदर आपको ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस दिया गया है। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो वीवो के Y19 में भी और रियलमी के 5 में भी दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है 6.5 इंचेस की, साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज़ है। अगर आपको बड़ी डिस्प्ले साइज़ के मोबाइल पसंद है तो ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेंगे। बाकी यूज़र इंटरफेस के बारे में बात करें तो दोनों मोबाइल्स में आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। वीवो में आपको होम स्क्रीन पर ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं, आप ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ Realme 5 में आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। Realme 5 के अंदर आपको मिलता है ऐप ड्रॉअर। वैसे दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको यूजर इंटरफेस नॉर्मल ही दिया गया है। बाकी मुझे इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस लग रहा है वीवो के Y19 का। बाकी दोस्तों दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले में आपको करीब से दिखा देता हूँ। दोनों में आपको एक नॉच मिलती है एक जैसी। डिस्प्ले का जो साइज़ है, डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है, वो दोनों ही डिस्प्ले का काफ़ी बढ़िया है। एजिस बेजल्स भी दोनों डिस्प्ले के अंदर आपको लगभग बराबर ही मिलते हैं, तो डिस्प्ले के अंदर तो ये दोनों मोबाइल्स काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन एक चीज़ के अंदर फ़र्क है, वीवो के अंदर आपको मिलती है full H D plus display. Display की जो क्वालिटी है, जो कलर्स हैं, वो आपको ज़्यादा अच्छे मिलते हैं वीवो के अंदर, क्योंकि इसकी कीमत भी चार हज़ार रुपये ज़्यादा है। बाकी दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को तो आपको सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ यह है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। रियलमी के अंदर आपको वॉल्यूम के बटन्स भी लेफ्ट साइड पर ही मिलते हैं सिम की ट्रे के नीचे। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो बिल्कुल सेम जगह पे charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो ऊपर की तरफ आपको मिलते हैं वॉल्यूम के बटन्स वीवो में, और नीचे की तरफ दोनों मोबाइल्स में दिए गए हैं पावर के बटन्स। साइडों से डिजाइन आपको वीवो का गोल्डन कलर के अंदर मिलता है, जो काफी अच्छा लगता है। बाकी दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के डिस्प्ले पर आपको स्क्रीन गार्ड भी पहले से ही लगा हुआ मिलता है नॉर्मल क्वालिटी के अंदर। बाकी दोनों में आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड पाई। इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं। दोस्तों कीमत के अंदर तो चार हज़ार का फ़र्क है, लेकिन रियलमी में भी वीवो में भी दोनों मोबाइल्स में आपको मिलती है चार जी बी की रैम। रियलमी के अंदर आपको मिलती है चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज और वीवो के अंदर आपको दी गई है एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज, क्योंकि इसकी कीमत ज़्यादा है। बाकी बात करें बैटरी के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। बैटरी बैकअप दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से एक दिन का मिल जाता है। बैटरी बैकअप के अंदर ये दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो रियलमी में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर और वीवो के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का P sixty five processor. Processor के अंदर भी ये दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो ये सारी खूबियाँ और कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए सबसे पहले तो मैटर ये करता है कि आपको किसके ऊपर ज़्यादा भरोसा है, वीवो पे या फिर रियलमी पे। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, आपको डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी चाहिए तो आप इन दोनों मोबाइल्स में वीवो का Y19 लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा इन दोनों मोबाइल्स में। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है, आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। ज़्यादा बढ़िया रहेगा आपके लिए Realme 5 क्योंकि इसकी कीमत चार हज़ार रुपये कम है। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन के अंदर मुझे ये दोनों मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे, क्योंकि दोनों के अंदर आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन नहीं मिलती, स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है दोनों ही मोबाइल्स के बैक पैनल पे।
इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है, तो दोनों मोबाइल्स के अंदर मुझे कैमरे की परफॉर्मेंस उस लेवल की नहीं लगी। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको नॉर्मल कैमरे ही मिलते हैं। इस बजट के अंदर आपको और दूसरे मोबाइल्स भी मिल जाते हैं। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो आप कोई और सा मोबाइल देख लीजिएगा। तो तीन चीज़ों के अंदर तो मुझे ये दोनों मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे। पहला यूज़र इंटरफेस, दूसरा कैमरा और तीसरा डिज़ाइन। बाकी दोस्तों दो खूबियाँ आपको Realme 5 में मिलती हैं और दो खूबियाँ वीवो के अंदर। Realme 5 में एक तो इस मोबाइल की बैटरी बहुत अच्छी है, इस मोबाइल की कीमत भी कम है। दूसरा इस मोबाइल के अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी अच्छा दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ वीवो के अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी मिलती है, कलर्स काफ़ी अच्छे हैं डिस्प्ले के अंदर, और दूसरी खूबी इस मोबाइल के अंदर आपको इंटरनल स्टोरेज ज़्यादा मिलती है। अब आप मुझे बताइएगा आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया। आपकी पसंद की खूबियाँ वीवो के अंदर हैं या फिर रियलमी के अंदर। मुझे वैसे इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा value for money Realme 5 लगा, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों इंडिया में रियलमी का 5S भी लॉन्च हो चुका है, वो भी जल्दी आ जाएगा, तो अगर आप उस मोबाइल का वेट कर सकते हैं तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा उस मोबाइल के कंपैरिजन करने की और काफ़ी सारे मोबाइल्स के साथ। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो ये लाल कलर का बटन है इसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ ही घंटी का निशान है, इसे भी दबा दीजिएगा ताकि नई कंपैरिजन की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।